कि हम अपने सेगिंड चेप्टर भी आई हुए हैं और हम आगे की और चलते हैं आज हम बात करेंगे अगरी कल्चर एंड इरिगेशन से स्टार्ट करते हैं मैनी अपने अचीवमेंट्स की चोल सामराज्य की तो वहां पर क्या है किरिशी के लिए बहुत सारे प्रिवर्तन हुए लुक अट मैप 2 अगें दो नंबर के मैप है उसको दुवारा से देखें सब्सक्राइब करेंगे तो वहां पर आप यदी देखेंगे का वेरी नदी को यदी धूंडने का प्रियतन करेंगे यहां पर कावेरी नदी दिखाई गई है ठीक है उसके बाद यह सोर्स दिखाए गए किस परकार से चैनल से अलग अलग चैनल समें डिवाइड हो जाती थी तो यह सोर्स थे हमारी एरिगेशन के रूप में उप्योग होता था ठीक है आप कह सकते हैं कि जो अगरी कल्चर थ पर जो आपकी रेलू आवश्यक्ता है थी उन्हें में 20 काउप्यों बता था भी अगरी कल्चर है डैवलोप अर्लियर इन अधर पार्ट अप्तमिलनाडू इट वाज ओनली फ्रॉम दा फिप्टूट शेंचरी डैट इस एरिया वाज उपन डप फोर लार्ज स्केल कल्टि उसमें शुरू हुई थी ठीक है और यहां पर क्या एक बहुत बड़ा जो एरिया था वहां पर कल्टिवेशन किया जाता था फोरेस्ट है टूब बी कलियर इन सम रीजन्स लैंड है टूब लेवल इन अधर एरिया इन डिल्टा रीजन एमबार्कमेंट्स है टूब बीड तो प्रिवेंट फ्लडिंग एंड चैनल से टूबी कंस्ट्रक्टिड टू उसके बाद क्या है कि भी जो है हमने बात की कि भी लार्ज स्केल पर कल्टिवेशन होता था तो उसके लिए क्या उन्होंने क्या फोरेस्ट को बहु ज़्यादा कलियर कर दिया गया था जो आपकी जो फ्लड आती है इसको फ्लड रोकने के लिए तरट बनाया जाते हैं ताकि बाड का पानिया वहां पर नहीं आए चैनल है टो बी कंस्ट्रक्टिड और दूबारा से बनाया जा रहा था और कैरी वाटर टो दफिल्स और उनके दौबारा क्या कि भी पानी को क्या है हमारे पानी की बज़े से वहां पर क्या कि एक साल में दो फसले वहां पर उगाई जाती थी वही इन मैंने के सीजिट वाटर क्रोप्स आर्टिफीसली कुछ अक्षेत्रों में जो हजल है कि वाटर जो है वहां पर जो है तो कृत्रीम रूप से पहुंचाया जाता था वाराइटी वाटर उशक शेत्र में क्या बड़े-बड़े टैंक बना दिये गए जिसमें से क्या कि जो बारिस होती थी उसके अंदर उसका पानी कठा हो जाता था रिमेंबर दैट इरिगेशन वरक्स रिक्वार प्लैनिंग और गिनाइजिंग लेबर एंड रिसोर्सीज में मेंटेनि तो थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात यह है कि भी जो इरिगेशन का जो सिस्टम था जो हम बात कर रहे हैं कि भी जो सिचाई का जो कारिय था उसके लिए क्या आपको एक नहीं आपको प्लैनिंग करनी पड़ेगी आपको नियोजन करना पड़ेगा और आपके पास क्या है कि भी संगठी टृप से बहुत बड़ी मात्रा में लेबर होने चाहिए जाहिए लेबर के साथ कि आपके पास रिशॉर्स होने चाहिए जिससे क्या आप उसको पानी कोई कठा करें और आप उसको यूज कर सकते हैं और इस सब इस को मैंटें करने के लिए कि बी वाटर को किस परकार से और कब कितनी मात्रा में प्लैन आपको क्या देना है सब के लिए कि बहुत कुछल कारिये के लिए क्या आपको मतलब कुछल सर्मिक और एक अच्छी परकार की प्लैनिंग की बहुत ज़्यादा वश्यक्ता रहती है और चाहे वहाँ पर जो नएनए शाषक रहे हैं या फिक जो खुद लोग थे तो वह विलेजेश के अंदर रहने वाले लोग तो सब भी क्या थे इस परकार के कार्जी के अंदर क्या हो बहुत ही जाबा मतलब क्या थे वह एक्टिव रहते थे भी करने को त्यार थे भई कि अधी एड्मिनिस्ट्रेशन ऑफ्टी एंपायर तो परसासनी गतिविदियां किस परकार थी या फिर किस परकार से चलाया जाता था उसके बारे में इस पड़ेंगे हम सेटल्मेंट्स ऑफ्टी जानते हैं तो यह क्या बहुत ही ज़्यादा प्रोस्पेरियस से हो गया था सम्रीद हो गया था एरिकरी कल्चर का जो स्प्रेड हुआ तो बहुत अलग अलग जो कई जो गाओं थे वह एक लार्जर यूनिट का निर्मान करते थे जिससे नाडू काइते हैं दा विलेज कांशिल एड़ नाडव परफॉंच्ट एडिनिस्टेटिव फंक्षन इंक्लूडिंग डिस्पेंसिंग जस्टिस और टैस्ट टेस्ट टैस्ट उसके बाद जो गाउं का जो विलेज को आई कांशिल होती थी और नाडव थी जो यह गाहूं नावडू होते हैं जो हमारा विलेजिस का सुसमू था उसके माध्यम से किया जाता था है रिच पीजेंट्स ऑफ दा वेलला कास्ट एक्स एक्सरसाइज कंसीडरेबल कंट्रोल ओवर दा फिर्स ऑफ दी नाडू अंडर दा सुपरवीजन आफ दी सेंट्रल चोल गवर्मेंट उसके बाद है जो एक वेलला कास्ट थी वेलला कास्ट भी यह क्याती भई एक बहुत ज़्यादा रिच पीजेंट्स थे यह कास्ट से संबन रखते हैं बहुत ज़्यादा और यह क्या है कि जो चोल सामराजे था उनके जो मतलब क्या चोल सामराजे के नीचे क्या थे उनके के नीचे क्या कि भी यह जो कारिये था वो आइडमिस्टेशन का वो यह कंट्रोल करते थे भी कि दा चोल किंग्स गेव समरीच लैंड ओनर टाइटल लाइक्स मौाव दिविन विलन और पीजन सर्विंग त्री किंग्स और यार चीफ एक्स्ट्रा मार्केट और रिस्पेक्ट एंड एंड ट्रस्टीट देम विए इंपोर्टेंट ओफिश्यल ऑफ दे स्टेट अव इसके बाद जो चोल समराज्य के जो किंग्स थे जो भी राजा थे उन्होंने क्या किया जो बड़े बड़े जमीदार होगा करते थे उनको कु बड़े और यो योर चीफ बोला जाता इसको तो यह जो है यह कुछ नाम थे जो उनको दिये जाते थे और उनको क्या कि भी अलग से क्या है सेंटर जो एंड एंटरस्ट इन विडे इंपोर्टन ऑफीशियल ऑफ दे स्टेट इन दा सेंटर उसका मतलब क्या कि जो सरकार है एड्मिनिस्टेशन था उनको अलग से क्या है कि मान समान के तरीके से क्या है कि अलग से पद्वी दी जाती थी सिंपल तरीके से कुछ है टाइप्स के नाम है जिस परकार से आपने पिछे पढ़ी है जैसे वेलंद वगी है लैंड ओफ नॉन ब्रामन पीजेंट प्रोस्परीज क्यों सन है आपका यहां से मारक करेंगे हम इसको बढ़ेंगे भी वी हैव सीन दा ब्रहामना जो फंद रिशीव लैंड ग् कहते थे उसे ब्रहामदेया कहते थे और इस परकार से जो ब्रहामनों की अलग से एक सेट्रमेंट्स थी वो विक्सित हो गई थी कावेरी वैली के अंदर और इसके साथ-साथ क्या बार्ट के दक्षिनी पार्ट के अंदर अलग-अलग बागों में यह देखने को मिला इच कि आप जो है जो परमुक होता था वह ब्रहामन एक जो है कह सकते हैं कि जमीन का मलिखा है वह उता था और ब्रहामन होता था दीज अच्छी परकेर से क्या है यह असेमली चलती थी टेडिशिजन्स वर रिकोडेन बड़े इंसक्रिप्शन और जो यह निर लिए जाते थे इ कभी कभी पराय क्या था इनकी जो दिवारें होती थी मंदिरों की उनके ओपर लिख दिये जाते थे एसोचियेशन आप ट्रेडर नग नग्राम्स आल्चों की जनिली परफॉर्म्ड डाइद मिस्टेट्टिव फंक्शन इन टांस तो कुछ सहर होते थे वहां पर क्या नग्र इस एक इंस्क्रिप्शन मिली है हमारी तमयलादू के अंदर तो वहां पर यह पूरी डिटेल दोताएगे किस परकार से जो है इनकी सब्सक्राइब होती थी वह ओर्गनाइज होती थी इस सब्सक्राइब है तो सेपरेट कमिटी तो लुक आफ्ट आफ्ट डाइगेशन वर पर यह जो जो सिस्टम था सबार के अंदर जो हम बात करें तो वह जैसे कोई भी वरख है रिगेशन का कारी है कोई गार्डन वगेरा का मंदीर का कारी है जो भी कारी करवान होता था उसके लिए क्या करते थे पहले तो एलिजिबल कंडिडेट को देखा जाता था यानि कि जिसके पास जमीन है तो वह भी आपको देखने को मिलेगा अगे की और दी गई है कि भी जमीन होनी चाहिए सबा का जो है कोन एक मेंबर हो सकता है जैसे कि उमर 35-70 है उसको वेद का ज्यान है या नहीं है ठीक वह कुछ कंडिशन अगर वह पूरी करता है तो उसके बाद उन बार निकाली जाती थी और उसके हिसाब से उनको काम सोब दिया जाता था ठीक है जैसे यहां पर है कि भी वह जो सभा की बात करें ना विए इंस्क्रिप्शन में लिए कि सबागा जो मेंबर कौन बन सकता था कि भी उसके पास अपना खुद का गर हो 35-70 साल की उमर हो वेद